कारी देने की कोशिश कर रहा हूँ किसके पहले लगभग साड़े 400 वीडियो से जाधा वीडियो हम लोगों ने इस चैनल याने ओनलाइन लीगल एडवाईज में अपलोड किये हैं और जितने भी वीडियो थे मैंने काफी सारे topics कवर कियें जाधा तर जो आपको वीडियो मिलेंगे वो family logs के उपर मिलेंगे जहाँ पर मैंने आपको पारिवार एक मामलोस संबंदित जो तकलीफे होती है, परिशानिया होती है और संबंदित क्या कानून है इसके बारे मैंने आपसे जिक्र किया, उसके बारे मैंने आपको बताया मैंने आपको child custody, alimini क्या होता है, maintenance क्या होता है, istriden क्या होता है, divorce का procedure क्या होता है शादी करनी है तो court marriage कैसे की जाए या जो normal शादी होने के बाद court marriage या registration का जो procedure होता है प्रक्रिया होती है उसके बारे मैंने आपको explain किया judicial separation बताया, restitution of conjugal right जहाँ बरपती या पतनी एक दूसरे को छोड़ कर चले जाते है इसके बारे मैं बताया, high court में appeal कैसे होती है, बहुत सारे matters मैंने family related issues से cover किये कहीं पर भी मेरा intention ये नहीं था कि लोग तलाक ले जो आपसी सहमती तलाक प्रक्रिया आसान होती है, दोनों साथ में लेते हैं लेकिन जो contested divorce है, इतना जटल प्रक्रिया है, इतनी आसानी से तलाक होता नहीं है और जो प्रक्रिया मैंने explain की, जो कानून में लिखी हुई है उस हिसाब से आसान शब्द आसान भासा में आपको समझाने का आपको बताने का मेरा प्रयास था लेकिन मेरा प्रयास आपका घर तोड़ना कभी भी नहीं था और आगे भी कभी नहीं रहेगा मैं आपको बस ये बताना चाहता हूँ कि प्रक्रिया मुश्किल है अगर आप Contested Divorce एक तरफा जो तलाक होते हैं चाहे पती लेना चाहे या पत्नी लेना चाहे उनसे सम्बंदित जो तलाक के मामले होते हैं वो कठेने तलाक लेना इतना आसान नहीं है तो इसके बारे मैंने आपको explain किया अगर आप सोच रहे हैं कि मैं आपको वीडियोस जादा जो वीडियोस होते हैं वो डाइवॉस की उपर देता हूँ या फैमली मेट्रोस की उपर देता हूँ और मेरा intention लोग का घर तोड़ना या बरबात करना है ऐसा बिलकुल भी नहीं है मैंने अपने किसी भी वीडियो में intentionally या indirectly ये hint नहीं किया कि आप अपना घर तोड़े मैंने किवल आपको प्रक्रिया बताई मैं चाहता भी नहीं हूँ आप घर तोड़े भी नहीं अपना और तलाक आखरी option होता है आखरी पहला नहीं ये आखरी विकल्प है पहले आप सार बता करने कोशिश कर लें सुला करने कोशिश कर लें आप mediation में जाईए उसके बारे मैंने आपको बताया mediation का क्या arbitration का क्या प्रक्रिया है तो जो मध्यस्तता होती है उसके थूँ आप अपना मामला समझ सुलजा सकते हैं तो कहीं पर भी मेरा intention आपका घर तोड़ना नहीं क्लियर रहे आपको सारी चीज़ें क्लियर रहे जिससे आपको परिशानी आपको तकलीफ ना हो आपको ग्यान रहे आपको जानकारी रहे और यही मेरा प्रयास था आंगे भी रहेगा दूसरी बात मैंने केवल matrimonial issues को cover नहीं किया मैंने family issues को cover नहीं किया हाँ जादा तर videos जो थे मेरे वो पारिवारिक मामलों से संबंदित जरूर थे लेकिन मेरे जो videos आते हैं online legal advice में जो आपको videos मिलते हैं बहां अगर आप ध्यान देंगे तो इस प्रकार के videos में आपको पहुचाने का प्रयास करता हूँ जहां पर logos के संबंदित परिशानी का समधान निकल सके जैसे online fraud होते हैं चाहे वो ATM के थ्रू या online आजकल UPI का जो concept चला है ATM, Google पे, phone पे के थ्रू जो fraud होते हैं उसके बारे मैंने आपको बताया लोग pornographic content भेज करके आपके साथ ठगी करते हैं या data entry jobs related fraud होती हैं इसके बारे मैं आपको बताया मैंने आपको fees structure बताया किस case के कितने fees लग सकते हैं, time कितना लगेगा, प्रक्रिया क्या होती है, क्या आपको जानकारी अगर रहेगी तो आपको परिशानी जो है वो कहीं हद तक परिशानी कम हो सकती है, और यदि आप अनभिक्य रहेंगे, आपको जानकारी नहीं रहेगी, तो निश्यत रूप से आप गुमर भी हो सकते हैं तो online legal advice का यही प्रयास है कि आपकी परेशानियों को कम कर आपको एक कानूनी भाषा जो है सरलता के साथ आपको समझाई जा सके तो यह वीडियो भी आपको देने का यही प्रयास था कि अगर आप मेरे family matrimonial issues से संबंधित चाहे वो divorce हो, judicial separation हो, enrollment of marriage हो या कोई भी संबंधित topic है तो आप यह ना समझे कि मेरा आपको प्रयास घर तोड़ने का है क्योंकि जो प्रक्रिया है एक तो कानूनन प्रक्रिया भी का काफी कठिन है इतनी आसानी से तलाग होता नहीं है और अगर आप जा रहे हैं प्रक्रिया में तो आपका आखरी विकल्प होना चाहिए मैं वापस अपने शब्दों को इसलिए repeat कर रहा हूँ क्योंकि काफी लोग के comment थे कि आप जो वीडियो बनाते हैं उससे ऐसा लग रह मेरा गलत मैसेस देने का भी objective नहीं था आपका जो विकल्प है क्योंकि एक और मैं विशे बता दूं काफी लंबे समय से मैं family law में काम कर रहा हूँ तो मैं आप तक ये भी जानकारी पहुचाना चाहता हूँ कि होता क्या है आपको ये लगता है कि अभी जो आपके पती या पत्नी है वो खराब है इसके बाद जो आएंगे वो बहतर होंगे इससे ये आपकी गलत फहमी है ये भी तो हो सकता है कि जो आने वाला पती या पत्नी है वो और भी जादा आपको परेशान करे या जिनकी वज़र से मांसिक या शारीरेक तोर पर आप और भी जादा परेश तो इससाब से मेरी गुजारिश है, मेरा निवेदन है, ओनलाइन लीगल एडवाईज के साथ तो आप बने रहें, कानून की जानकारी भी आप लें, लेकिन गलत मैसेज आप ना रिसीव करें, जहां पर आपको ऐसा लगे कि मैं आपको उकसा रहा हूं या प्रिवोक कर रहा ह मेरा इंटेंशन कभी भी ऐसा ना था, ना आँगे रहेगा, घर जोडने का अबजेक्टिव है, घर तोडने का अबजेक्टिव हमारा नहीं है, तो इसी बज़ा से लगातार हम ऐसी कोशिश करेंगे, जहां पर जो आपकी परिशानिया है, उन्हीं टॉपिक से सम्मंधित आपको वीडियो पहुचाएं, जैसे अगर क्रिमिनल लौ की बात हम लोग कर लें, मैंने आपको बताया, जमानत कैसे होती है, हाई कोट में कैसे, ट्राइल की प्रक्रिया क्या है, पुलिस आपको परिशान करें, आपसे रिश्वत लें, उसके लिए आप कहां शिकायत कैसे कर सकते हैं, RTI के बारे में मैंने आपको बताया, काफी सारे कानून को हम लोगोंने, साइबर लौस रिलेटेट फैमली मेटरमोनियल, क्रिमिनल, सिविल, जितना हम लोग कवर कर सकते थे, उतना किया आंगे भी करेंगे, पूरा प्रियास रहेगा, लेकिन गलत मैसेज ना र के साथ, जो 4 लाग से उपर सब्सक्राइबर हुए हैं, इसके लिए हमारे पूरे online legal advice, जो हमारा परिवार है, इन सभी का धन्यवाद, आप ऐसे कुछ लोग नाराज भी हैं, जो नाराज हैं, comment box पे ज़रूर mention कीजे, हमारी जो legal team है, वो आपको assist करेगी, help करेगी, कि आपक धन्यवाद, इसके बाद, वीडियो की सीरीज आने वाली है, जहाँ पर हम 8-9-10 वीडियो आपको देंगे, और हम particularly जो family matrimonial issues और बच्चों का क्या, बच्चों से संबंधित हम आपको detail में पूरा का पूरा provision बताएंगे, कानून बताएंगे, और आपको जानकारी पहुच आने का प्रयास इसी चैनल के मादियम से रहेगा, अगले वीडियो तक बने, जहाँ पर हम आपको बच्चों से संबंधित कानून के बारे में बात करेंगे, वो भी detail में, सीरीज वाइस